Hi guys, tasty home cook में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइस, आज हम लोग बनाने जा रहे हैं हरी मटर का nimona, जो कि बहुत ही सिंपल तरीका बताऊंगी मैं आप लोगों को, एकदम यूनिक तरीका बता रही हूँ। इस तरीके से अगर आप फॉलो करके मटर का nimona बनाते हो ना, बहुत ही टेस्टी बनता है और झटपट बन करके तैयार होता है। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। अगर आप लोगों को video अच्छा लगा तो video को लाइक करिएगा, साथ में youtube channel को सब्सक्राइब करेंगे और बेल आइकन प्रेस करेंगे ताकि ऐसी recipe फ्यूचर में आप लोगों को मिलती रहे। तो हरे मटर का nimona बनाने के लिए सबसे पहले हमें जो है ना एक बर्तन गर्म होने के लिए रख देना है। फ्लेम गैस का मीडियम रखेंगे। जब आपका बर्तन गर्म हो जाए तो ऐड करेंगे एक चम्मच रिफाइंड ऑयल। आप किसी भी कुकिंग ऑयल से बना सकते हैं। जब ऑयल अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो इसमें हम लोग ऐड करेंगे हरी मटर। तो मैंने यहाँ पर 300 ग्राम हरी मटर लिया हुआ है और थोड़ी सी हरी मटर मैंने बचा लिया है, इसका यूज़ हम बाद में करेंगे। तो हरी मटर जैसे आप ऑयल में डालोगे ना तो हरी मटर जो है ना थोड़ा सा उड़ने लगती है। तो कैप से कुछ सेकंड के लिए ढक देंगे, क्योंकि हरी मटर में काफ़ी ज़्यादा जूस होता है तो उड़ेगी तो छींटे जो है ना ऑयल के आपके ऊपर भी आ सकते हैं। उसके बाद कैप उठाइए और अलट पलट करते हुए हरी मटर को थोड़ी देर तक पका लेंगे, जिससे कि हरी मटर का कच्चापन निकल जाएगा और जो है ना हरी मटर थोड़ी सी पक जाएगी तो आपके निमोने का जो टेस्ट है बहुत ही बढ़िया आएगा। तो मटर थोड़ी सी सॉफ्ट हो गई है, इसे हम लोग एक बड़े से ग्राइंडिंग जार में निकाल करके रख लेते हैं। तो झारा से निकालिएगा, यानी जाली वाली छन्नी से निकालिएगा ताकि एक्स्ट्रा ऑयल ना जाए, अदरवाइज जाता भी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो सारी मटर निकाल लेने के बाद हम लोग फ्राई करेंगे आलू। तो मैंने यहाँ पर दो जो है मीडियम साइज़ के आलू को छिलका उतार करके और बड़े-बड़े टुकड़े में चॉप करके लिया हुआ है। इसे भी हमें फ्राई करना है। मीडियम फ्लेम पे ऑयल में डालिए और अलट पलट करते हुए तीन चार मिनट में अच्छी तरह से हमारा आलू भी फ्राई हो जाता है। ध्यान रखिए कि आलू के ऊपर जो है ना डार्क गोल्डन कलर या लाइट ब्राउन कलर की जो है ना चित्तियाँ आ जानी चाहिए, नहीं आलू का आपका जो कलर है वो थोड़ा सा चेंज हो जाना चाहिए ताकि आलू का सोंधापन बना रहे। तो कुछ इस तरीके से कलर दिख रहा है, आप देख पा रहे हो। इसे भी हम लोग ऑयल से बाहर निकाल लेते हैं। अब जो है हम लोग इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा सरसों का ऑयल। काफ़ी सारा ऑयल बचा हुआ है, थोड़ा सा ऑयल हम यहाँ पर ऐड करेंगे। तो ये जो nimona है ना सरसों के तेल में बहुत अच्छा लगता है। आप बाकी किसी भी कुकिंग ऑयल से बना सकते हो। इससे पहले मैंने रिफाइंड ऑयल यूज़ किया था, अभी मैं सरसों का तेल ऐड कर रही हूँ। जब ऑयल अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो आधा चम्मच जीरा ऐड करिए। जीरा क्रैश होने के बाद इसमें हम डालेंगे हरी मिर्ची और प्याज बारीक चॉप करके, तो कम ज़्यादा आप कर सकते हो। साथ में हम लोग डालेंगे यहाँ पर हींग। तो हींग का फ्लेवर जो है ना nimona में बहुत ज़्यादा टेस्ट बढ़ाता है और nimona जो है अक्सर सर्दी के मौसम में ही बनाया जाता है। हींग आपके सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद हो जाती है सर्दी के मौसम में।
सभी चीज़ों को मिक्स करिए और अच्छी तरह से कुछ सेकंड तक पकाइए। हल्की सी प्याज सॉफ्ट हो गई है, डालेंगे इसमें हम लोग एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। आप कम ज़्यादा कर सकते हो, अगर nimona आप ज़्यादा स्पाइसी नहीं बनाना चाह रहे हो तो कम कर सकते हो। साथ में एक चम्मच धनिया का पाउडर ऐड करेंगे और आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड कर देंगे। इसी के साथ जो है ना आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और फिर हम लोग यहाँ पर एक चौथाई चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे। बिल्कुल ऑप्शनल है, सिर्फ कलर के लिए यूज़ करेंगे। सभी मसाले को मिक्स करेंगे और कुछ सेकंड पकाएंगे और उसके बाद जो है इसमें हम लोग ऐड करेंगे टमाटर। तो मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के टमाटर को चॉप करके लिया हुआ है। टमाटर ऐड करने के बाद अच्छी तरह से मिक्स करिए और दो तीन मिनट तक पकाएंगे जब तक कि टमाटर हमारा गल नहीं जाता है, यानी अच्छी तरह से सॉफ्ट ना हो जाए। जब टमाटर सॉफ्ट हो जाए फिर हम यहाँ पर ऐड कर देंगे हरी मटर। जो बची हुई हरी मटर थी ना, ये वही वाली है। ऐड करने के बाद साथ में डाल दीजिए यहाँ पर आलू जो हमने फ्राई करके रखा हुआ था, उसी आलू को यहाँ पर हम लोग ऐड करेंगे। तो आलू और मटर जो है ना, आप कम ज़्यादा जितना nimona बना रहे हो उस हिसाब से क्वांटिटी करिएगा। बढ़िया से सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे और दो मिनट तक पका लेंगे। जैसे ही आप देखोगे कि ऑयल काफ़ी अलग अलग सा दिखने लगा है तो हम इसमें ऐड करेंगे एक कप पानी। तो पानी भी कम ज़्यादा किया जा सकता है, जितना आप nimona को गाढ़ा या फिर पतला बनाना चाह रहे हो उस हिसाब से। पानी ऐड करने के बाद मिक्स कर दीजिए अच्छी तरह से और फिर हम लोग यहाँ पर ऐड करेंगे हरी मटर का पेस्ट। जो हरी मटर मैंने फ्राई किया हुआ था ना, यानी पकाया हुआ था, उसी को ग्राइंडिंग जार में डाला था ना, जब वो ठंडा हो गया था तो फिर इसको ग्राइंड कर लेंगे। ऐड करने के बाद मिक्स करेंगे अच्छी तरह से। और इस तरीके से अगर आप बनाते हो ना तो आपका जो nimona है वो बहुत ही टेस्टी बनता है। साथ में यहाँ पर एक चम्मच नमक ऐड करेंगे, आप कम ज़्यादा कर सकते हो। आप अक्सर nimona बनाते हो ना तो चाहे जितना ऑयल आप डाल दो, लेकिन nimona बनाते समय जो है ना ऑयल आखिरी में गायब हो जाता है। लेकिन अगर आप इस प्रोसेस को फॉलो करके बनाते हो तो आपका ऑयल बिल्कुल भी गायब नहीं होगा और बहुत ही बढ़िया कलर दिखेगा निमोने का। ढक करके चार पाँच मिनट पकने के लिए छोड़ दीजिए और फिर आप देखोगे कैप उठा करके कि कितना प्यारा सा कलर दिख रहा है, एकदम ऊपर ऊपर ऑयल दिख रहा है। अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए, फ्लेम को ऑफ कर देंगे और उसके बाद जो है ना फ्रेशनेस के लिए यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा हरा धनिया यूज़ करेंगे। मैंने यहाँ पर nimona को इतना गाढ़ा रखा हुआ है, बहुत ही बढ़िया सी खुशबू आ रही है भाई। हरी धनिया मिक्स करेंगे और थोड़ी देर ना दस मिनट या पाँच मिनट के लिए सेट होने के लिए रख दीजिए। जब इसका टेम्परेचर नॉर्मल हो जाएगा ना तो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो गाइस recipe अच्छी लगी हो तो video को लाइक ज़रूर करिएगा। मिलते हैं एक नई recipe में। Bye guys.